हेलो फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स चलते हैं, आज एक और नए वीडियो के साथ मिलते हैं। तो देखिए, इस वीडियो में बनाएँगे हम laddu gopal ji के लिए पोशाक। तो पोशाक हम तीन से चार नंबर laddu gopal ji के लिए बनाएँगे। तो देखिए, हमने थोड़ी थोड़ी बची हुई ऊन है, जो आपकी देखिए वेस्टेज ऊन होती थोड़ी थोड़ी बच जाती है, उससे आज मिला के multi colour में laddu gopal ji के लिए पोशाक बनाएँगे। तो फ्रेंड्स, इसको बनाना बहुत ही बहुत ही आसान है, बहुत ही सिंपल तरीके से देखिए इस पोशाक को हम बना के आपको बताएँगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे प्लीज लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके जरूर बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। देखिएगा बनाते हैं किस तरीके से इसको बनाना है। तो यहाँ पे हमने देखिए हम बहुत सारे कलर ले लिए हैं, थोड़े थोड़े बचे हुए इस तरीके से। जैसे कि एक कलर में पूरी ड्रेस नहीं बनेगी तो हम देखिए थोड़ा थोड़ा सभी कलरों को मिला के एक ड्रेस बना लेंगे। तो इस तरीके से देखिए, तो यहाँ पे हमने देखिए रेड कलर से फंदे डाल लिए हैं। फंदे हमने गले के बॉर्डर के लिए डाले हैं। तो इसमें हमने तीन से चार के लिए सोलह फंदे यहाँ से डाले हैं। तो देखिए इसको इस तरीके से उल्टा उल्टा यहाँ पे बना लेंगे। ये इस तरीके से पूरा इसको दोनों तरफ से उल्टा उल्टा बनाएँगे, सीधे तरफ से भी और उल्टे तरफ से भी। तो ये हम टोटल चार सिलाई इसकी बनाएँगे। इसमें हमारा गले का बॉर्डर चार सिलाई में बनके कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए बना लेते हैं चार सिलाई। देखिए तो अपने आप अपने कान्हा जी के अकॉर्डिंग बना लीजिए। अगर छोटे कान्हा जी हों तो देखिए एक नंबर छोटे हों तो दो फंदे कम कर दीजिएगा और दो नंबर एक नंबर बड़े हों तो दो फंदे बढ़ा लीजिएगा। इस तरीके से ये ड्रेस को बनाइए। तो हमने सीधे तरफ से बना लिया है पूरा इसको उल्टा उल्टा। अब देखिए उल्टे तरफ आ गए हैं तो उल्टे तरफ से भी उल्टा उल्टा इसको इस तरीके से बना लेते हैं। तो बना लेते हैं इसकी चार सिलाई हैं। तो देखिएगा हमने यहाँ पे एक दो दो सिलाई रेड कलर से बना लिए हैं उल्टा उल्टा। तो गले का बॉर्डर हमारा बनके यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब देखिए हम बनाएँगे आगे चोली। तो चोली बनाने के लिए हम देखिए यहाँ पे एक फंदाई जो किनारे वाला है इसको सीधा बनाएँगे, आप उल्टा भी बना सकते हैं।
एक फंदा सीधा बनाया किनारे वाले को। अब देखिए एक फंदा और सीधा बनाया आगे के पार्ट के लिए। अब धागा अपनी तरफ़ कर लेंगे। यहाँ पे देखिए इस फंदे पे जाली डालेंगे, फिर से धागा अपनी तरफ़, यहाँ पे दूसरी जाली। देखिए अब एक फंदा सीधा बाजू के लिए, फिर धागा अपनी तरफ़, देखिए फिर एक जाली डाली, फिर धागा अपनी तरफ़, यहाँ पे देखिए दूसरी जाली डाल, दो जाली डालेंगे क्योंकि दोनों साइड हमें फंदे बढ़ाने होते हैं, इधर भी और इधर भी। अब दो जाली यहाँ पे डल चुकी। अब यहाँ पे देखिए एक, दो दो फंदे हमने सीधे बनाए पीछे वाले पार्ट के लिए, फिर धागा अपनी तरफ़ कर लिया। देखिए एक जाली डाली, फिर धागा अपनी तरफ़, ये दूसरी जाली, देखिए इस तरीके से, और एक फंदा सीधा दूसरी बाजू के लिए, फिर धागा अपनी तरफ़, देखिए फिर एक जाली, यहाँ पे दो जाली, एक फंदा सीधा आगे वाले पार्ट के लिए, दूसरा फंदा सीधा किनारे का। इस तरीके से देखिए हमने एक सिलाई यहाँ पे ये बनाई, जाली डाल दी है। अब देखिएगा उल्टे तरफ़ से सभी फंदों को यहाँ पे इस तरीके से उल्टा उल्टा बना लेंगे। उल्टे तरफ़ से कुछ नहीं करना है, सिर्फ़ सभी फंदों को देखिए जाली है इसको भी उल्टा, और जो बनाए हुए फंदे हैं उनको भी उल्टा बना लेते हैं। तो देखिए अब दोबारा से जाली डालेंगे सेम तरीके से, हर बार हम जाली डालते हुए जाएँगे। पहला फंदा सीधा किनारे वाला, दूसरा फंदा सीधा देखिए आगे पार्ट के लिए। अब जो जाली वाला फंदा देखिए, जो पहले हमने जाली बनाई थी उसको भी सीधा बना लिया। अब धागे को अपनी तरफ़ कर लेंगे, इस फली वाले फंदे पे जाली को डाल लेंगे इस तरीके से, फिर धागा अपनी तरफ़, दूसरी जाली को यहाँ जाली पे डालेंगे और एक और देखिए दो, दो फंदे सीधे बाजू के लिए, धागा अपनी तरफ़, देखिए इस जाली को, इसको भी सीधा बनाएँगे, पहली जाली को सीधा बनाएँगे, धागा अपनी तरफ़, देखिए इस फली वाले फंदे जिस पे हम जाली डालेंगे हर बार इसी तरीके से जाली डालेंगे, फिर दूसरी जाली को यहाँ जाली पे डालेंगे। अब ये देखिए एक, दो, तीन, और ये जाली को भी सीधा बनाया चार, ये पीछे वाले पार्ट के फंदे हो गए। फिर धागा अपनी तरफ़, देखिए इस पे जाली फिर डाली, दूसरी जाली को जाली पे डाला। अब देखिए दो, ये एक, दो और ये जाली, तीन फंदे यहाँ पे सीधे हो गए बाजू के लिए। अब देखिए इस पे फिर से जाली डालेंगे, एक जाली डाली, दूसरी जाली को यहाँ पे जाली पे डाल लिया। अब ये दूसरा जो आगे वाला पार्ट है उसके फंदे एक, दो यहाँ पे, देखिए किनारे वाले को इस तरीके से सीधा इसको भी बना लिया। अब इसी तरीके से देखिए बार बार हमने जैसे इस वाली सिलाई पे जाली डाली, इसी तरीके से इसमें हम चार जाली देखिए डाल लेते हैं। दो हमारी डल चुकी हैं और दो जाली हम और डाल लेते हैं। और जो हमारे रेड कलर का धागा देखिए इसको इस तरीके से ऊपर दबाते हुए ले चलेंगे साथ के साथ, और उल्टे तरफ़ से उल्टा उल्टा बना लेंगे। तो बना लेते हैं।
तो देखिएगा यहाँ पे हमने चार जाली ये बना ली हैं, एक, दो, तीन, चार। चार जाली बनाने के बाद में देखिए हम रेड कलर को बनाते हुए आए हैं, क्योंकि अब हम बाजू बंद करेंगे यहाँ पे। अगर आपको फुल स्लीव बनाना है तो इन बाजू के फंदों को देखिए, जो बाजू के फंदे हैं हमारे पिन में डाल के और इनको देखिए बाद में आप बन, बना लीजिएगा, जितनी बड़ी आपको बाजू बनानी है। तो यहाँ पे हम देखिए इस तरीके से पहले आगे के पार्ट के फंदों को बना लेते हैं। देखिए दो, तीन, चार, पाँच, छ और देखिए ये फली वाला फंदा है सात। सात फंदे हमने आगे वाले पार्ट के लिए बना लिए। अब देखिए धागा अपनी तरफ़ करेंगे और जो जाली के अंदर के फंदे हैं, देखिए दो, चार, छह, आठ, दस फंदे हैं। इन दस फंदों को हम यहाँ पे देखिए इस तरीके से दो का एक करेंगे, इस तरीके से, और वापस से सिलाई में डालेंगे जो बचा हुआ एक फंदा होगा उसको फिर से दो का एक करेंगे। यहाँ तक ये जाली तक हम सभी फंदों, दस के दस फंदों को देखिए इस तरीके से बंद कर देंगे। दस फंदे बंद होने के बाद में हमारी देखिए यहाँ पे बाजू बन जाएगी। इस तरीके से देखिए। देखिए ये हमारे यहाँ पे देखिए दस फंदे बंद हो चुके हैं। अब बाजू बंद यहाँ पर हमारी बन गई है। जो फली वाला फंदा देखिए यहाँ पे हमारा आ गया है, क्योंकि हमने फली वाला फंदा इसमें इधर से बंद नहीं करा है, आगे के पार्ट में है। अब जो पीछे के पार्ट वाले फंदे हैं इनको बना लेते हैं। ठीक है, इनको इस तरीके से देखिए यहाँ पे सीधा सीधा बना लेंगे। दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और देखिए ये तेरह। तेरह फंदे हमारे देखिए पीछे वाले पार्ट के लिए बन गए हैं। और फिर से धागा अपनी तरफ़ करेंगे। ये हम देखिए यहाँ पे दो का एक करते हुए दस फंदे दूसरी वाली बाजू के लिए हम यहाँ पे बंद कर देंगे इस तरीके से, जिस तरीके से हमने पहली वाली बाजू के फंदे बंद करें। देखिए दो फंदे बंद हो चुके हैं।
तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। देखिए दस फंदे बंद हो गए। और धागा पीछे कर लेते हैं और ये दूसरा आगे वाला पार्ट है उसके फंदे बना लेते हैं। दो, तीन, चार, पाँच, छ और सात। देखिए सात फंदे हमने यहाँ पे ये हमारे बन गए हैं आगे वाले पार्ट के लिए और सात फंदे हमारे इधर हैं और देखिए पीछे हमारे तेरह फंदे हैं। अब देखिए अब ये ब्लू कलर से बनाई है यहाँ पे, उल्टे तरफ है तो उल्टे तरफ से देखिए जो हमारे तीन ये पार्ट अलग अलग हो रखे हैं, इन तीनों पार्टों को देखिए यहाँ पे एक साथ ज्वाइंट करेंगे इस तरीके से, तो टाइट करके बनाना है। अब देखिए इधर हमारी ये दूसरी बाजू आ गई है, इनको बिल्कुल यहाँ पे आगे वाले पार्ट के फंदे टाइट करके बना लेते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमारी ये बाजू तक जो चोली है बनके कंप्लीट हो चुकी है। अब हम देखिएगा बाजू तक ये चोली हमारी बन गई है। अब हम कमर के लिए इसमें टोटल छह सिलाई बना लेते हैं, उल्टे तरफ से उल्टा और सीधे तरफ से सीधा बनाते हुए इस तरीके से देखिए टोटल छह सिलाई बना लेंगे। देखिएगा यहाँ पे हमने ये छह सिलाई बना दी है टोटल। अब छह सिलाई बनाने के बाद में देखिए कमर हमारी बन चुकी है बाजू से नीचे, तो ये देखिए पूरी चोली बनके तैयार हो चुकी है। अब चोली तो बन गई है, देखिए बनाते हैं घेरा इस तरीके से। तो घेरा बनाने के लिए यहाँ पे देखिएगा हम उल्टे तरफ से रेड कलर को बनाते हुए चले आए हैं। अब इसमें हम फंदे बढ़ा लेते हैं। फंदे देखिए हम एक साथ नहीं बढ़ाएँगे क्योंकि हमारे देखिए ऐसे उठी उठी ड्रेस रहेगी, इसलिए हम देखिए बिल्कुल एक साथ से देखिए अच्छे से घेरा हमारा फैला फैला है, जिससे हम दो बार में फंदे बढ़ाएँगे। तो फंदे हम पहले बढ़ाएँगे, देखिए पहला फंदा तो हम बना लेते हैं सीधा, धागा अपनी तरफ किया इस तरीके से, एक बार जाली डाली, फिर धागा अपनी तरफ़। देखिए फिर इसी तरीके से देखिए, हर फंदे पे एक बार जाली डालेंगे और फिर थोड़ा सा घेरा बनाएँगे, फिर फंदे बढ़ाएँगे। इस तरीके से पूरी सिलाई में हम इसी तरीके से फंदे बढ़ा लेते हैं, सभी फंदे हमारे डबल हो जाएँगे। इस तरीके से बनाते हुए देखिए, बना लेते हैं। तो देखिएगा, एक बार हम फंदे बढ़ा लिए हैं घेरे में। अब घेरे के देखिए हम टोटल चार सिलाई इसी रेड कलर से जिससे हमने फंदे बढ़ाए हैं, इसी रेड कलर से देखिए इस तरीके से सीधा सीधा बना लेंगे। फंदे नहीं बढ़ाएँगे, चार सिलाई बना लेते हैं, दो उल्टे तरफ़ से उल्टा और दो सीधे तरफ़ से सीधा बनाते हुए इस तरीके से। तो इसमें ऐसे ही सादा सादा चार सिलाई बना लेते हैं। यहाँ पे हमने देखिए चार सिलाई ये बना ली हैं सीधी सीधी। अब उल्टे तरफ़ से देखिए ये रेड, इसको रेड कलर को हमने कट कर दिया है और व्हाइट कलर को यहाँ पे देखिए बनाते हुए चले जाएँगे उल्टी तरफ़ से इस तरीके से। और जो ये हमारे देखिए धागे हैं इनको दबा लेंगे सिलाई के अंदर ही सभी धागों। देखिएगा उल्टे तरफ़ से बना लिया है व्हाइट कलर को। अब सीधे तरफ़ आ गए हैं, सीधे तरफ़ से देखिए इस तरीके से पहला फंदा सीधा बनाया, धागा अपनी तरफ़। यहाँ पे सभी फंदों को देखिए जाली डाल के <coughs> डबल कर लेंगे इस तरीके से। ठीक, इस तरीके से बना लेंगे। सभी फंदों को बना लेते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे हमारे घेरे के लिए देखिए पूरे फंदे हो जाएँगे। देखिएगा ये हमने फंदे बढ़ा के और उल्टे तरफ़ से भी इसको बना लिया है। अब सीधे तरफ़ आ गए तो सीधे तरफ़ से देखिए इसमें डिज़ाइन डालेंगे। तो यहाँ पे हम बनाएँगे देखिए एक, दो, तीन, चार, चार फंदे हमने बना लिए। अब देखिएगा यहाँ पे इस वाले फंदे के यहाँ से एक, दो, तीन और चौथे हुक के अंदर से देखिए इस तरीके से बनाएँगे। ये इस तरीके से बनाया। फिर यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन, फिर यहीं से बनाएँगे इस तरीके से बना लिया हमने यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन, तीन फंदे हमने यहाँ पे बना लिए। चौथे फंदे के अंदर से देखिए इस तरीके से बनाएँगे, इस तरीके से देखिए।
फिर हम इस वाले फंदे को तो बना ही लेंगे। इसके बाद में हम देखिए यहाँ पे एक, दो, तीन तीन फंदे इसके बाद में हमने बनाए। और फिर देखिए इसी के अंदर से बीच में जो हमारा फंदा है देखिए उसको अलग रखेंगे जिसमें से बनाएँगे, और तीन तीन फंदे हम साइडों में कर लेंगे तो हमारे टोटल छह फंदे हो जाएँगे। देखिए इस तरीके से इसको बनाया। फिर तीन फंदे बनाएँगे, एक, दो, तीन, तीन फंदे अब बना लिए। और देखिए चौथे फंदे के यहाँ से नीचे से देखिए इस तरीके से इसको बनाएँगे धागे को इस तरीके से देखिए, और इस फंदे को बना लेंगे। अब तीन फंदे फिर बनाएँगे इससे अलग, दो, तीन, फिर इसी देखिए फंदे के अंदर से इस तरीके से धागा निकाल के ये देखिए इस तरीके से बना लिया। तो बना लेते हैं पूरी सिलाई को इसी तरीके से। तो देखिएगा सीधी सिलाई हमने देखिए इस तरीके से बना ली है। तो हम जब यहाँ पे ये वाले देखिए बनाते हैं तो यहाँ पे हमारा देखिए दो फंदे बढ़ जाते हैं इस वाले देखिए डिजाइन से, ये वाले से। तो इसलिए हम देखिए अब और इसको उल्टे तरफ से भी बनाना होता है, तो आप ये डिजाइन स्वेटर जैकेट वगैरह किसी में भी डाल सकते हैं। जो सिंगल सिंगल फंदे हैं उनको सिंगल सिंगल बनाना है। देखिए इस तरीके से यहाँ पे देखिए ये हमारा फंदा जो है देखिए ये वाला नीचे से जो हमने उठाया था बुन के, इस वाले फंदे को और एक फंदा ये वाले लेंगे। देखिए दो फंदे को यहाँ पे एक साथ बना देंगे क्योंकि हमारा बढ़ा हुआ फंदा है तो यहाँ पे अब हमारा एक फंदा रह जाएगा। और जो सिंगल सिंगल है देखिए बीच के, इनको सिंगल सिंगल बनाना है। यहाँ पे फिर देखिए दो फंदे एक साथ बनाने, क्योंकि इस फंदे को और दूसरे फंदे के साथ लेके इस तरीके से बना देना, जिससे हमारा फंदा ना बढ़े। यहाँ पे जहाँ भी ये फंदा हमारा आएगा उठाया हुआ, वहां पे हम दूसरे फंदे के साथ इसको देखिए यहाँ पे ये वाला और ये दूसरे फंदे के साथ बना देंगे, क्योंकि यहाँ साथ के साथ ये फंदा हमारा घट जाएगा। ये इस तरीके से देखिए, इस तरीके से देखिए उल्टे तरफ से भी कितना प्यारा लग रहा है ये। इस तरीके से ये हमारा डिजाइन बन जाएगा। तो बना लेते हैं इस वाली सिलाई को। देखिए अब उल्टे तरफ से बना लिया है। अब आ गए हैं सीधे तरफ, तो सीधे तरफ से इसकी देखिए सिलाई को इस तरीके से सीधा सीधा ले जाएँगे बनाते हुए पूरी सिलाई को। अब उधर से हम दूसरा कलर चेंज करेंगे, उल्टी सिलाई कर लेंगे, कलर को चेंज। देखिए इसको और वाइट जो हमने लगा रखा कलर इसको हटा देंगे। ये पूरी सिलाई को इस तरीके से बनाते हुए चले जाएँगे। तो बना ले। तो देखिए यहाँ पे हमने दूसरे कलर को लगा लिया, ब्लैक कलर को। और इसको हम सेम तरीके से बनाएँगे। देखिए तो इस तरीके से बनाना है। देखिए जो हमारा बीच वाला फंदा, देखिए ये वाला, एक ये है और एक ये, एक बीच में तीसरा फंदा। तो इस तीसरे फंदे पर हम अब डिज़ाइन डालेंगे। एक फंदा यहाँ पे आ रहा है हमारा तीसरा, देखिए इधर से इस तरीके से। दो, तीन, देखिए इसी में से निकाल के दोबारा इस तरीके से इसको बनाएँगे। देखिए और बाकी के फंदों को बीच में फंदे हैं उनको सीधा सीधा तीन और यहाँ पे चार, जो सीधा फंदा आ रहा है इसके देखिए यहाँ से नीचे की साइड से निकालेंगे और इस तरीके से देखिए थोड़ा लूज निकालेंगे धागे को। यहाँ पे देखिए एक, दो, तीन और चार, और फिर यहीं से देखिए इस तरीके से निकालेंगे फिर से। और इसी तरीके से देखिए जैसे हमने इसमें व्हाइट वाले में बताया है सेम तरीके से जैसे हमने व्हाइट वाला बनाया सेम तरीके से सारे डिज़ाइन इसी तरीके से बनेंगे। तो बना लेते हैं, पूरा घेरा इसी तरीके से बनाना है। आगे जितने भी कलर लगाने हैं सभी कलरों को इसी तरीके से बनेगा। हमने ये multi colour में थोड़ी थोड़ी बची हुई ऊनों से ये ड्रेस को बना दिया है। तो कितनी प्यारी कितनी सुंदर ड्रेस हमारी बनके कंप्लीट हो गई है। और देखिए ये हमने बॉर्डर बनाया है, हमने देखिए और वीडियो में भी बनाया है। ये सादा सादा बनाना है, इसको उल्टा उल्टा बना के देखिए दो का एक दो का एक करके बंद कर देना है इस तरीके से। देखिए धीरे धीरे फंदा बढ़ाने से ये होता है कि यहाँ पे देखिए जो हम एक साथ फंदे बढ़ाते हैं तो उठी उठी यहाँ पे ड्रेस रह जाती है। अब देखिए जो धीरे धीरे हम फंदे बढ़ाते हैं घेरे में, जैसे जैसे घेरा बनाते जाते हैं लंबाई उसकी ऐसे ऐसे फंदे बढ़ाते हैं। तो इस तरीके से घेरा देखिए बिल्कुल फ्लैट है, यहाँ से उठा उठा नहीं है। तो इस तरीके से घेरा बन के आ जाता है। तीन से चार नंबर laddu gopal ji के लिए देखिए चोली ये हमने ब्लू और रेड से बनाई है और देखिए घेरा हमने multi colour में ये बना दिया है। तो फ्रेंड्स, इसको बनाना बहुत ही और बहुत ही आसान है और बहुत ही सिंपल तरीके से ड्रेस बन के कंप्लीट हो चुकी है। तो वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट्स करके ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स बने रहिए हमारे चैनल पर नई नई वीडियो देखने के लिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।